आप सभी का स्वावत है दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ आपकी विंडूज 11 PC टैप टॉप में नॉट रेस्पोंडिंग एप्स को जो है कैसे क्लोज करते इस वीडियो में आपको बताने आला हूँ तो जैसे के एक आप यहां पर मेरी स्क्रीन पर देख सकते हैं यहां पर एक आप है यह इस तरह का अर यह मुझे मिल रहा है बट यह प्लोज भी नहीं होँ एंन लगा है एफ फोर प्रेस करना है आपकी कीबोड से इससे आपका जो है ओपन एप क्लोज हो जाएगा अगर इनके से शॉटकट कीवर्क नहीं कर रहे तो आपने टाक्स बार पे जो भी आप आपका जो है प्रॉब्लम दे रहा है उस पर आपको जो है राइट क्लिक करना है यहां से भी अब यहां पर आपको जाना है और यहां पर आपकी जितने भी ओपन एप्स रहते हैं वह आपको मिल जाएगे उसमें से आपका जो है एप सेलेट कीजिए और उसके बाद एंड टाक्स पे क्लिक कीजिए वह जो एप है प्लोज हो जाएगा फॉर्स ली इनके से भी में थर उच्छे इको लोग करेंगेज श्रक पर नहीं करना था है तो और एक मैसल्ग कर सकते हैं आप जाहिए आपके उडिक्श डंड कि में मझेशा रहता में में रहता है तो कि लिच्ट में इंस्टॉ देख सकते हैं तो यहां से आप कूझ आपको जो भी एप्स रहता है वह आपको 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 करना है आपका जो एप है वो भी यहां से भी फोर्सली क्लोज हो जाएगा ठीक है तो यह कुछ और सिंपल सेलुशन नॉट रेस्पोंडिंग एप को क्लोज करने के लिए अगर यह सारे में नहीं कर रहे हैं तो आपको लास्ट में आपको क्या करना है आपका जो PC रहता है वह आपको करना पड़ेगा ठीक है फोर्सली शॉट डाउन कीजिए उसको शॉट डाउन होने के बाद आपके एप्स भी क्लोज हो जाएगे यही है इसका फाइनल सेलुशन तो कमेंट सेक्षिन में बताईए आपके पास कौन सा वाला में थाड़ वर क्या है वीडियो पसंद आ गई ह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थाइंक यू वेरी मॉच